जारकरण में दस्वी का रिजल्ट जारी हो गया है बड़ी ख़बर आ रही है पिच्चानबे दश्पलों नौ तीन फीसदी शात्र पास हुए है अभी आप लोग कभी सारा बात चेर्मेंट से बता दिये उसको दोराने जोरत नहीं अभी मुझे परधान मंद्री का आपका व जो आज हमारे इस विभाग के इतना दीन दाते क करके मैंनट करके रिजल्ट आउट किये हैं उनको मैं बढ़ाए दिता हूँ वाशन बाजी को हrica रहता है अज पहली बार 10 मेहने के बाद भासन किये अर भासन में देते हैं हम रहाट जो बोलते हैं उसको धरातल पर उतारते हैं हम सभी अधिकारियों से कहना चाहेंगे, जो आज हम लोग का सरकारी स्कूल और नीजी स्कूल को बाते होता है, हम लोग कब तक सरकारी स्कूल नीजी स्कूल को बराबरी करेंगे, इस पर इसको तै करना होगा, इस पर चलना होगा, तब मेरे इस जारखन का उपलब्दी हो सकत है हम बराबरी नहीं करेंगे लोग ज्यादा जुका भी इजी बिद्जा लेंगे है इसलिए हम आप लोग से कानात आएंगे कि अगले बाद हम किये थे आपका हॉल में मिटिंग होल में किये थे आज यहां कर रहे हैं इस महानारी के चलते पूरे देश दुनिया ग्रसित है हम भी उसमें हैं लेकिन हमको मन नहीं माना कि हम वहां जैवे करेंगे जिस विद्वार हमको कलचार्ट मिला अर आज ही आया है सबसे खास करके प्रेश मेडिया के साथियों का जो मुझे सहयोग दिमार्स लेकर अभी तक किये हैं उनको बढ़ाय के पात रहे हुँ लोग हम सिरी पे कहना चाहेंगे कि इस जो मेरा मनसा है उस पर सदी लोग कोई एक आदमी कुछ नहीं कर सकता है सबका जब जब सहयोग नहीं रहगा तब कुछ नहीं कर सकता है जहां भीभावक हो जहां स्टुडेंट हो जहां हमरे अधिकारी हो सिच्छक हो जहां मन्करी हो सबका सहयोग का जोरत है सब सहयोग करेंगे तभी मेरा जो धातर पर सिच्छा के पति जो गिरावट आया हम बराबरी कर सकते हैं इसको बेडा पार करेंगे सब का सहयोग जोग इसलिए हम आपकलों के बीच ज्यादा नहीं बुलते हुए का वहाँ भी जाना है मैं आप साड़े चार वजे से वहाँ आजे वहाँ आपका समय लेकिन मैं कहाना चाहिए है अद्द्धिक और सक्रेटिस आपको हम जो रास्ता पिछले साब देखके गए हैं उसी रास्ता नफिराज गुजरना पड़ा इस कैसे रास्ता बनेगा इसको सरकार का परपोजल है हम वहाँ बात करने का परियास करें कि कहा कि अधी हम जानते हैं हमाने फोटोग्राफर लोग वहां केमर लेकर त्यार रहें हैं लेका रहें समाच आए हैं मेरा जो देली में बात रहता है हम बोल देते हैं जो जिस कि बड़ी ख़बर इस वक्त की 95 दश्मनों नो तीन फिस सदी छात्र पास हुए हैं जारखंड में दस्वी का रिजनल जारी कर दिया गया है सिक्षा मंत्री ने जो कुछ कहा आपने सुना